So good morning class. So last class में देखो हमने क्या करा था। लास्ट क्लास में हमने बात करनी शुरू करी थी किसके बारे में, हमने बात शुरू की थी एडिशन रिएक्शन के बारे में। ठीक है, लास्ट क्लास में हमने एडिशन रिएक्शंस के बारे में बात करी थी, उसका मैंने तुम्हें बेसिक बता दिया था। उसके बाद एडिशन रिएक्शंस में हमें करना क्या था, देखो हमने दो टाइप के एडिशन रिएक्शन देख देखनी थी, एक तो ब्रोमीन के साथ और एक हाइड्रोजन के साथ। तो सबसे पहले हम कौन सा देखेंगे, हाइड्रोजन के साथ एडिशन रिएक्शन। तो उसको हम बोलते क्या हैं, हाइड्रोजनेशन। तो हमें मेनली अभी क्या देखना है, हमें करना है हाइड्रोजनेशन। अब हाइड्रोजनेशन में देखो अगर हम लिखें डेफिनेशन क्या होगी हाइड्रोजनेशन की, तो डेफिनेशन हमारे पास होगी addition of addition of hydrogen to unsaturated unsaturated hydrocarbon to give to give saturated hydrocarbon, to give saturated hydrocarbon. देखो बेटा सीधी सी बात है, हाइड्रोजनेशन हमारा क्या हो जाएगा कि addition of hydrogen to unsaturated hydrocarbon to give saturated hydrocarbon. मतलब अगर हम सिंपल डेफिनेशन में बोलें, सिंपल लैंग्वेज में अगर हम बोलते हैं, तो हमारे पास क्या हो जाएगा कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कौन से, जैसे हमारे पास एल्कीन या एल्काइन, मतलब जिसमें हमारे डबल या ट्रिपल बॉन्ड हो, वो क्या करें, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स बन जाएं। कैसे, मतलब एल्केन, एल्कीन या एल्काइन को हम एल्केन बना दें, कैसे, हाइड्रोजन ऐड करके। ठीक है, तो इसमें हमारे पास देखो क्या होता है, it requires it requires presence of a metal catalyst. ठीक है, इस हाइड्रोजनेशन के लिए बेटा हमें क्या चाहिए, हमें एक मेटल कैटलिस्ट चाहिए। ठीक है, अब वो मेटल कैटलिस्ट का क्या होता है, देखो अगर हम देखें तो मान लेते हैं यहाँ एल्कीन या हमारे पास एल्काइन है, कोई भी अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, उसकी हाइड्रोजनेशन करवानी है, मतलब एच टू हम ऐड कर रहे हैं। हाइड्रोजनेशन अगर हमारे पास क्या होगा, मेटल कैटलिस्ट प्रेजेंट है, तो उस केस में तो क्या हो जाएगी, हमारी हाइड्रोजनेशन हो जाएगी और क्या बन जाएगा, एल्केन। लेकिन अगर तुम सिर्फ एच टू लेते हो और यहाँ पे क्या है, मेटल कैटलिस्ट नहीं लेते हो, उस केस में क्या होगा, no reaction. ठीक है, तो एक इंपॉर्टेंट जो चीज़ है यहाँ हाइड्रोजनेशन के केस में कि बेटा मेटल कैटलिस्ट रिक्वायर्ड है, उसके बिना हाइड्रोजनेशन नहीं होगा। अब इसको हमारा क्या है कि this hydrogenation in presence of metal catalyst, क्या है हमारे पास, hydrogenation in presence of metal catalyst. Hydrogenation presence of metal catalyst को हम क्या, ये क्या बोला जाता है, इसे, इसे बोला जाता है कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन। ठीक है, ये इसको क्या बोला जाता है, कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन। अब इसमें देखो एक चीज़ ये आती है कि अब उसने ये बोला कि यहाँ मेटल कैटलिस्ट की प्रेजेंस में ही रिएक्शन होगी, वैसे कोई रिएक्शन नहीं होगी अगर मेटल कैटलिस्ट नहीं यूज़ करते हैं। तो ऐसा क्यों है? देखो इसका भी हमारे पास रीज़न होता है। अगर हम बात करें कि role of catalyst, role of catalyst, तो बेटा एक चीज़ हमें कैटलिस्ट के बारे में बिल्कुल क्लियरली पता होती है, कैटलिस्ट क्या करता है, एक रिएक्शन को जनरल टर्म्स में अगर बात करें तो रिएक्शन का रेट इंक्रीज़ करवाता है। कैसे? मैंने तुम्हें बताया था कि कैटलिस्ट हमारा एक्टिवेशन एनर्जी डिक्रीज़ कर देता है। क्या कर देगा? तो इस रिएक्शन के लिए भी हमारा कैटलिस्ट क्या करेगा, डिक्रीजेस एक्टिवेशन एनर्जी, और एक्टिवेशन एनर्जी को ई ए से रिप्रेजेंट करते हैं। डिक्रीजेस एक्टिवेशन एनर्जी क्योंकि क्या होता है, अ, otherwise activation energy for hydrogenation is high. ठीक है, तो ये रिएक्शन क्यों नहीं हुई थी? क्योंकि इस केस में हाइड्रोजनेशन रिएक्शन के केस में एक्टिवेशन एनर्जी हमारी हाई होती है, तो कैटलिस्ट के बिना वो रिएक्शन नहीं हो पाती, तो कैटलिस्ट डालने पर एक्टिवेशन एनर्जी डिक्रीज़ कर देगा। और दूसरी चीज़ जो मैंने तुम्हें बताई थी वो ये कि ये हमारी क्या होती है, सरफेस रिएक्शन होती है। तो कैटलिस्ट क्या करता है, it provides, it provides surface for reaction to proceed. ये क्या करेगा, एक तो एक्टिवेशन एनर्जी डिक्रीज करता है, दूसरी चीज़ कि ये रिएक्शन करने के लिए वो अपना सरफेस एरिया प्रोवाइड करवाता है। हाइड्रोजनेशन का हमने देखो, हाइड्रोजनेशन अगर एक सिंपल लैंग्वेज में हम समझें तो कैसे होती है कि ये मान लो हमारा मेटल सरफेस है, मेटल सरफेस के ऊपर ऐसे हाइड्रोजन्स, हाइड्रोजन क्या हो जाती है, ऐसे अटैच हो जाती है, एड्जॉर्ब हो जाती है। यहाँ देख लो, देखो यहाँ हमारे पास क्या हो गया, हाइड्रोजन अटैच होगी, हाइड्रोजन अटैच हो जाती है तो फिर क्या होता है हमारे पास जो एल्कीन है वो एल्कीन, ऐसे हमारा एल्कीन है वो आता है और यहाँ पे इंट्रैक्शंस हो जाते हैं। तो क्या हो जाता है इंट्रैक्शन में, फिर ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, ये बॉन्ड भी ब्रेक हो जाएगा और एक पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा और रिजल्टेंट हमारा क्या बन जाता है, रिजल्टेंट हमारा बन जाता है एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जो कि हमारा क्या है, एल्केन। ठीक है, तो ये हमारा क्या है, बेसिक है हाइड्रोजनेशन का। अब हमने देखा, हमने बोला कि एक मेटल कैटलिस्ट यूज़ होता है, तो देखो मेटल कैटलिस्ट कौन सा यूज़ होगा उसको लेके अगर हम बात करें तो देखो मेटल कैटलिस्ट जो हमारे यूज़ होते हैं, मेटल कैटलिस्ट यूज्ड, कौन-कौन से मेटल यूज़ होते हैं तुम्हारे, निकल, प्लैटिनम और पैलेडियम। ठीक है, ये तीन यूजुअल मेटल कैटलिस्ट तुम्हें मिलेंगे हाइड्रोजनेशन के लिए। तो अगर हम रिएक्शन लिखें तो देखो क्या होगी, अगर हम प्रोपीन को एग्जांपल लेते हैं C H three C H double one C H two, ये हमने एग्जांपल लिया, तो यहाँ हम क्या लिखते हैं, रिएक्शन कंडीशन या जो भी टेम्परेचर होता है। तो देखो या तो पैलेडियम कार्बन के साथ लिखा होगा ऐसे, या फिर प्लैटिनम विद कार्बन, या फिर तुम्हारे पास लिखा होगा निकल और साथ में हीट। देखो निकल के साथ यूजुअली लिखा जाता है, उसके लिए हमें हीटिंग करनी पड़ती है, तो ये टेम्परेचर हमारा ऑलमोस्ट कितना होता है, ये टेम्परेचर ऑलमोस्ट होता है 300 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, इससे रिएक्शन क्या होगी, ये क्या हो जाएगा, यहाँ एक एक हाइड्रोजन हमारा अटैच हो जाएगा, और हाइड्रोजन तो ऑब्वियसली लिखना ही है, तो सबसे पहले हाइड्रोजन होता है और फिर हमारे ये कैटलिस्ट होते हैं। तो ये हमारे पास प्रोडक्ट जो फाइनली हमें मिलेगा वो क्या मिलेगा, C H three C H two C H three. तो ये क्या बन गया, ये बन गया प्रोपेन, और यहाँ हमारे पास क्या था, प्रोपीन। ठीक है, तो हमने एल्कीन से एल्केन बना लिया। अब ये तो हमारा हो गया सिंपल कि हाइड्रोजनेशन होता क्या है। अब हाइड्रोजनेशन का एक हमारा बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, वो या एप्लीकेशन जो हम ले सकते हैं वो इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन क्या है, hydrogenation, hydrogenation of oils. Hydrogenation की जो एक हमें इम्पोर्टेंट एग्जांपल जो एप्लीकेशन करनी है वो क्या है, हाइड्रोजनेशन ऑफ ऑयल्स। तो ऑयल के हाइड्रोजनेशन में देखो क्या होता है, ऑयल जो होता है हमारा, ऑयल हम ऑब्वियसली हमें पता है कैसा होता है, लिक्विड होता है। तो ऑयल जो हमारे पास होता है वो होता है poly unsaturated, poly unsaturated fatty acid, ठीक है। अब पॉली अनसैचुरेटेड का मतलब क्या है, देखो अनसैच-, अनसैचुरेटेड हमें पता है उसमें क्या होगा, डबल या ट्रिपल बॉन्ड। पॉली अनसैचुरेटेड मतलब एक से ज़्यादा हमारे पास डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होते हैं और लॉन्ग चेन फैटी एसिड होता है। एसिड क्या है, जिसमें लास्ट में कार्बोक्सिलिक ग्रुप हमारा लगा हो। तो तुम्हें समझ में आ गया, पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड का मतलब है कि एक हमारा लॉन्ग चेन कार्बोक्सिलिक एसिड है जिसमें क्या, क्या है, पॉली अनसैचुरेशन मतलब एक से ज़्यादा जगह पे हमारे डबल या ट्रिपल बॉन्ड हो सकते हैं, वो होता है हमारा ऑयल। अब अगर उस ऑयल का यहाँ अनसैचुरेशन अगर हम क्या करवा दें, हाइड्रोजनेशन करके उसका सैचुरेशन करवा देते हैं, तो देखो क्या रिएक्शन होगी। हमारे पास है ऑयल, ठीक है, ऑयल का हमने क्या करवा दिया, ऑयल का अगर हम करवा दें हाइड्रोजनेशन, हाइड्रोजनेशन जब हमने ऑयल का करवाया तो क्या बन जाता है, ये बन जाएगा हमारा वेजिटेबल घी। यहाँ ऑयल लिख लो या फिर हमारे पास क्या लिखा होता है, ये होता है हमारा वेजिटेबल ऑयल, ठीक है। वेजिटेबल ऑयल की हाइड्रोजनेशन अगर तुम करवा दोगे तो वेजिटेबल घी बन जाएगा, या तुम फैट भी लिख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हमारे पास क्या होता है, वेजिटेबल ऑयल। अभी हमने देखा क्या होता है, अनसैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, और हाइड्रोजनेशन करने के बाद ये क्या बन गया, ये हमारा बन जाता है सैचुरेटेड फैट, ठीक है। पहले अनसैचुरेटेड फैटी एसिड था, ये अब क्या बन गया, सैचुरेटेड फैट बन गया। ये देखो बेटा, यहाँ होता है ऑयल हमारा लिक्विड, और ये किस फॉर्म में होता है, ये हमारे पास होता है या तो सॉलिड या फिर सेमी सॉलिड। इसका रीज़न ये होता है कि जैसे ही हम क्या करते हैं अनसैचुरेटेड से सैचुरेटेड, तो उसमें इंट्रैक्शंस चेंज होते हैं। इंट्रैक्शन चेंज होने की वजह से हमारा क्या होता है, देखो मॉलिक्यूलर इंट्रैक्शन जैसे ही चेंज होंगे हमारी फिजिकल स्टेट्स भी चेंज होने लग जाती है इंट्रैक्शन इंक्रीज या डिक्रीज होने पे। तो उस वजह से यहाँ पे हमारी स्टेट में भी थोड़ा डिफरेंस आ जाता है। अब ये जो वेजिटेबल ऑयल है इसको हम क्या करते हैं, it is considered, it is considered as good for health. ठीक है, इसको हम हेल्थ के लिए अच्छा कंसिडर करते हैं। दूसरी तरफ हमारे पास क्या है, जो हमारे पास सैचुरेटेड फैट है, ये क्या हमारा क्या होता है, ये होता है अनहेल्दी। इसमें बहुत सारी हमारी क्या होती है, डिजीज़ हो जाती है। यूजुअली इससे क्या हो जाता है, कॉजेज हार्ट डिजीजेज। ठीक है, यूजुअली, यूजुअली हार्ट डिजीज़ हो जाती है। तो ये हमारा हेल्दी होता है, ये हमारा अनहेल्दी होता है। लेकिन फिर बात ये है कि ये बनाते ही क्यों अगर अनहेल्दी होता है। इसका एक जनरल रीज़न होता है कि ये जो हमारा क्या होता है, it mixes with flour better. ठीक है, बेटर तरीके से मिक्स होता है और जो हमारा खाना बनता है and gives good texture while baking. ठीक है, तो ये हमारा क्या होता है, ये थोड़ा सा फ्लोर के साथ हमारा बेटर मिक्स होता है और उस वजह से क्या होता है कि हमारा जो बेकिंग हमने करी है उस केस में जो हमारा टेक्सचर होता है वो फूड का वो थोड़ा बेटर हो जाता है, इसलिए यूज़ करते हैं। तुमने देखे भी होंगे घर पे ज़्यादा हमारा ये यूज़ होता है जो सैचुरेटेड फैट होता है। तो ये हमारे पास क्या हो गया, ये एक इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है कि हाइड्रोजनेशन ऑफ ऑयल हम क्या कर सकते हैं, वेजिटेबल ऑयल से वेजिटेबल घी बना सकते हैं उसका हाइड्रोजनेशन करवा के। उसके बाद सेकेंड टाइप ऑफ हाइड्रोजनेशन, देखो हाइड सॉरी हाइड्रोजनेशन नहीं, एडिशन रिएक्शन। एडिशन रिएक्शन में हमने एक तो करी थी हाइड्रोजनेशन, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन था। दूसरा हम क्या करेंगे, दूसरा हम करेंगे addition reaction, addition reaction with bromine. ठीक है, ब्रोमीन के साथ हमारी एडिशन रिएक्शन है वो हम करेंगे। देखो ब्रोमीन के साथ एडिशन रिएक्शन अगर हम रिएक्शन लिखें तो मान लो हमारे पास क्या है, C H two double bond C H two, हमारे पास है इथीन है, इथीन को हमने क्या करा, ब्रोमीन के साथ रिएक्शन हुई, और एक्चुअल में हम किसके साथ रिएक्शन करवाते हैं, ब्रोमीन वाटर के साथ। ब्रोमीन, ब्रोमीन वाटर कुछ नहीं है, ब्रोमीन के जो फ्यूम्स हैं वो और वाटर का हमारा मिक्सचर होता है, वही हमारा ब्रोमीन वाटर होता है। इससे क्या हो जाता है, जैसे हाइड्रोजन क्या हुआ था कि ये बॉन्ड एक हमारा क्या होता है, पाई बॉन्ड टूटता है और दो सिग्मा बॉन्ड बन जाते हैं, एक एक कार्बन पे एक एक हाइड्रोजन हमारा ऐड हो रहा था। सिमिलरली यहाँ पे क्या होगा, एक एक ब्रोमीन ऐड हो जाएगा, तो C H two, C H two और यहाँ पे ब्रोमीन और ब्रोमीन, ठीक है। तो ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा बन गया वन टू डाई ब्रोमो ईथेन, ठीक है। यहाँ ये हो गया। देखो अब ये रिएक्शन तो तुमने देख ली, ये जो हमने रिएक्शन लिखी है बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है, और इस टेस्ट का हमारा नाम क्या होता है, इस टेस्ट का नाम होता है ब्रोमीन वाटर टेस्ट। इस टेस्ट का नाम हमारे पास क्या होता है, टेस्ट का नाम होता है bromine water test. Bromine water test क्या करता है, देखो ब्रोमीन के वेपर्स हमें पता है क्या कैसे होते हैं, रेडिश ब्राउन होते हैं कलर में। तो जो हमारा ब्रोमीन वाटर होता है वो भी हमारा क्या होता है, रेड ब्राउन कलर का होता है। ये हमारा रेड ब्राउन कलर का हुआ। अब रेड ब्राउन कलर तो हो गया, ये जो तुम्हारा बनता है ये हो जाता है कलरलेस। तो ब्रोमीन वाटर टेस्ट किसके लिए यूज़ होता है, ये किसके लिए है हमारा टेस्ट फॉर अनसैचुरेशन। कभी भी अगर किसी भी हमारी चेन में अनसैचुरेशन प्रेजेंट हो तो हम ब्रोमीन वाटर टेस्ट कर सकते हैं। क्या होगा टेस्ट में, जो हम ऑब्जर्व करेंगे वो क्या होगा कि ब्रोमीन वाटर रेड ब्राउन था, अगर वो डीकलराइज हो जाता है, कलरलेस बन जाएगा, तो उसका मतलब ये था कि हमारे पास कंपाउंड में अनसैचुरेशन प्रेजेंट था और ब्रोमीन का ऐसे एडिशन हो गया है। ये हमारे पास क्या होता है, ब्रोमीन वाटर टेस्ट होता है। ये तो तुमने देख लिया कि इथीन के केस में से ब्रोमीन वाटर टेस्ट हो गया। अगर कभी कभार ऐसे हो कि तुम्हारे पास क्या हो, कोई लिक्विड एल्कीन हो, जैसे हमारे पास मान लो साइक्लोहेक्सीन हो, ठीक है, साइक्लोहेक्सीन कैसे, ये मान लो हमारे पास साइक्लोहेक्सीन है, मतलब क्या कि अगर कोई लिक्विड हेक्सीन है, सॉरी लिक्विड एल्कीन, तो उसके केस में हमारा क्या होगा, ब्रोमीन वाटर होता है, साथ में हमारा C C L four as a solvent act करता है, और इसमें भी क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ ब्रोमीन लग जाता है, और यहाँ पे भी ये होगा कि पहले हमारा ब्रोमीन वाटर कैसा था, रेड ब्राउन था, और यहाँ पे कलरलेस हो जाता है। तो किसके लिए यूज़ होता है हमारा, test for unsaturation in organic compounds. अगर एल्केन होगा तो एल्केन के केस में ये रेड ब्राउन कलर तब भी रहेगा, परसिस्टेंट रेड ब्राउन कलर आएगा, कलर लूज नहीं होगा। लेकिन अगर एल्कीन या एल्काइन होगा, कहीं भी अनसैचुरेशन हो, देखो आगे जो अलग-अलग हमारे कंपाउंड्स होते हैं, अलग, अ, सॉरी, अलग-अलग फंक्शनल ग्रुप होते हैं, उनमें भी अनसैचुरेशन है, उसको भी ये टेस्ट करता है। लेकिन अभी तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, एल्कीन और एल्काइन का केस। वो अगर कभी भी होंगे तो वो क्या हो जाएगा, हमारा सोल्यूशन जैसे ही कलरलेस हो जाएगा हमें समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे कोई ना कोई अनसैचुरेशन प्रेजेंट है। ठीक है, ये हमारा हो गया है। इससे हम एक इंपॉर्टेंट, अब हमारे पास क्या चीज़ आती है, इससे हम cooking oil and butter can be distinguished, cooking oil and butter can be distinguished using bromine water. कैसे कर सकते हैं, अभी हमने देखा था कि हमारा ऑयल क्या होता है, ऑयल हमारा अनसैचुरेटेड होता है और बटर जो हमारा क्या होता है वो सैचुरेटेड फैट होता है। तो इस केस में क्या हो जाएगा, इस केस में हमारा जो ब्रोमीन वाटर है वो डीकलराइज हो जाएगा, इस केस में नहीं होगा। तो इससे हम ब्रोमीन वाटर टेस्ट से हम कुकिंग ऑयल और बटर को भी डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा क्या कंप्लीट हुआ है, एडिशन रिएक्शन कंप्लीट हो गई है।